नमस्कार दोस्तों, मैं अर्चना ब्लेसिंग्स टीम गाजियाबाद से हूँ और आज हम बात करेंगे अनोखा सम्मेलन। अनोखा सम्मेलन का मतलब है कि हमारे विचार के साथ साथ सकारात्मक विचार के साथ उनके पीछे की जो भावना है वो कैसी है, उसके पीछे जो आस्था है वो कैसी है। भावना और आस्था का मिश्रण ही अनोखा सम्मेलन है। विचार यदि सकारात्मक है और उनके पीछे की भावना प्रबल है और उनमें आस्था का मिश्रण है तो वो विचार तत्काल अपने भौतिक रूप में बदलना शुरू कर देते हैं। विचारों का भावनात्मक पक्ष वे तत्व हैं जो विचारों को जीवंतता और सक्रियता देते हैं। न केवल आस्था से जुड़े विचार संवेग, बल्कि किसी भी सकारात्मक या नकारात्मक भाव से जुड़े विचार संवेग अवचेतन मस्तिष्क तक पहुँचते हैं और उसे प्रभावित करते हैं। उदाहरण के तौर पर हम भारत के सर्वश्रेष्ठ श्री निवास रामानुजम को लेते हैं। वह एक सामान्य निर्धन परिवार में जन्म लेकर भी केवल अपनी साधना और दृढ़ संकल्पों से देश के ही नहीं, समस्त विश्व के श्रेष्ठतम गणितज्ञ बने थे। रामानुजम की माँ चक्की पीसकर अपना और अपने बेटे का पालन पोषण करती थी। बालक को कहीं अध्ययन या पढ़ने की सुविधा नहीं थी। उनकी दृढ़ संकल्प शक्ति व विश्वास से वह कक्षा से बाहर बैठकर भी पाठ कंठस्थ कर लेते थे और रेखा गणित विषय की जटिल समस्याओं और सवालों को सुलझा लेते थे। उनकी मेधा को देखकर टॉमस हार्डी आश्चर्यचकित हो गए और रामानुजम को कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय की ट्रिनिटी कॉलेज में ले गए। आस्था से जुड़े विचार अद्भुत शक्ति उत्पन्न करते हैं। उन्होंने गणित की एमएससी की परीक्षा में विश्वविद्यालय में सर्वोच्च स्थान प्राप्त कर लिया था। अपनी संकल्प शक्ति से टॉमस हार्डी और दूसरे गणितज्ञों को भी पीछे छोड़ दिया। वे भारत के ही नहीं वरन विश्व के एक श्रेष्ठतम गणितज्ञ के रूप में गौरवान्वित हुए।
अब हम अटल बिहारी वाजपेयी जी का उदाहरण लेते हैं। कुछ वर्षों पूर्व जब अटल जी स्वयं को प्रधानमंत्री बनने की बात करते थे, स्वयं को सामर्थ्यशाली समझते थे और उनका विचार था कि वे एक दिन अवश्य इस देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। सबका यह अनुमान था कि अरे यह प्रधानमंत्री बनेगा, यह प्रधानमंत्री नहीं बन सकता। लेकिन अटल जी की अखंड संकल्प शक्ति से ही वह भारत के प्रधानमंत्री बने। अब हम बात करते हैं विचारों की शक्ति के बारे में। हमें यह बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि हम स्वयं ही अपने जीवन के सृजनहार हैं। हम अपने विचारों के द्वारा ही ऊपर चढ़ते हैं और अपने विचारों के द्वारा ही नीचे गिरते हैं। हम ही अपने इरादों और संकल्पों का सृजन करने वाले हैं। पक्के इरादों से हम आगे बढ़ते हैं और गलत इरादों से हम गिरते हैं। जैसा हम सोचते हैं वैसा ही जीवन पाते हैं। हम स्वयं के भाग्य निर्माता हैं। हमारी विचारधारा चार तरीकों से गतिमान रहती है। पहला है विनाशकारी विचार शैली, दूसरा है नकारात्मक विचार शैली और तीसरा है सकारात्मक विचार शैली और चौथा है अद्भुत विचार शैली। अब हम आते हैं विनाशकारी विचार शैली पर। मान लीजिए एक आदमी पहली बार कार चला रहा है और उसे विनाशकारी विचार आता है कि मैं पहली बार शहर के व्यस्त इलाके में कार लेकर जा रहा हूँ, कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। जब उसकी विनाशकारी विचार शैली ऐसी है और वह गाड़ी चलाता है तो निश्चय ही दुर्घटना होगी। अपनी विनाशकारी विचारों से मनुष्य स्वतः ही मरता है और दोष देता है ईश्वर का। अब हम आते हैं नकारात्मक विचार शैली पर। दूसरी श्रेणी का व्यक्ति सदा नकारात्मक विचार लाएगा कि मैं उद्देश्य पर पहुँच सकता हूँ, नहीं भी पहुँच सकता हूँ, फिफ्टी फिफ्टी हो सकता हूँ, आधा सकारात्मक सोच और उसके साथ साथ नकारात्मक सोच। नकारात्मक सोच से व्यक्ति असफलता का सामना करता है, वह समस्या में फंसता चला जाता है। अब हम आते हैं सकारात्मक विचार शैली पर। जो तीसरा व्यक्ति है वो कहेगा कि यदि मैं पहली बार गाड़ी लेकर जा रहा हूँ व्यस्त इलाके में, पर जो भी होगा सब कुछ अच्छा ही होगा। उसकी सोच सकारात्मक है।
वह व्यक्ति हर परिस्थिति को अच्छी तरह संभालेगा और सकुशल वापस आएगा। वैसा व्यक्ति जो परीक्षा के पूर्व ही सोचेगा कि मैं इस परीक्षा में अवश्य ही पास होऊँगा तो उसे पास होने से कोई नहीं रोक सकता, वो अवश्य ही पास होएगा। ध्यान में बैठने से पहले जो व्यक्ति सोचेगा कि मैं अपने मन पर अवश्य विजय प्राप्त करूँगा तो ऐसा ही होगा। विकास के विविध स्तरों पर पहुँची हुई आत्माओं की विचारधारा भी उसी प्रकार होती है। अब हम बात करते हैं अद्भुत विचार शैली के बारे में। चमत्कारी विचारधारा का स्वामी मास्टर होता है। उसके विचार अद्भुत होते हैं। उनके अद्भुत विचार होंगे कि मैं हजार वर्षों तक इसी शरीर में रहूँगा, मैं अमर हूँ और इसी शरीर के साथ अमर रहूँगा। ये सब संभव है क्योंकि उन्होंने सोचा है, अपनी अद्भुत सोच का परिणाम है। हम जो सब्जी बाजार से पसंद करके लाते हैं, वही सब्जी रसोई में पकाते हैं और वही थाली में खाते हैं। एक सब्जी खरीदी और दूसरी सब्जी पकाई, ऐसा नहीं हो सकता। जो हम विचार लाते हैं वही हमारे जीवन में प्रकट होते हैं। हम जैसा सोचते हैं वैसा ही हमारे जीवन का निर्माण होता है। हमें केवल चमत्कारी विचार ही खरीदने हैं और उन्हीं को पकाना है और उन्हीं को खाना है। भगवान कृष्ण हमें अद्भुत विचार शक्ति देते हैं। हमें अपने चिंतन को चमत्कारी बनाने का लक्ष्य रखना चाहिए। यही मास्टर की पहचान है। संकल्पहीन जीवन दिशाहीन होकर बिखर जाएगा। हमें सदा ही अपनी सकारात्मक विचारधारा के द्वारा अपनी सोच को शुद्ध रखना चाहिए। एक ही सोच को परिपूर्ण व मजबूत बनाना चाहिए। विचार शक्ति ही संकल्प शक्ति है। जितना गहरा ध्यान हम करते हैं उतनी ही संकल्प शक्ति को हम पाते हैं। जितना हम मौन रहते हैं उतनी ही संकल्प शक्ति हमें मिलती है। जितना ध्यान शास्त्र को हम समझ पाते हैं उतनी ही संकल्प शक्ति हमको प्राप्त होती है। मौन, ध्यान शास्त्र, ज्ञान के द्वारा संकल्प शक्ति मिलती है और जहाँ भी तीनों की कमी होती है संकल्प का ह्रास होने लगता है और एक संकल्प के कई विकल्पों का तांता सा लग जाता है। इससे मानव जीवन अव्यवस्थित हो जाता है। मानव के चिंतन, विचारों और संकल्प रूपी फसल में जो विकल्पों का खरपतवार है उसे निकाल कर फेंकना है।
PSSM के सारे मास्टर्स आज इस संकल्प शक्ति, संकल्प शुद्धि और संकल्प सिद्धि के बारे में समझ रहे हैं। अगर विकल्प हो तो विकल्प सिद्धि और संकल्प हो तो संकल्प सिद्धि होती है। मैं यह नहीं कर पाऊंगा, यह सोच हो तो हम तुम्हारे हाथ में कुछ भी कर पाने की सिद्धि नहीं होगी। हमें हार का सामना करना पड़ेगा। इसका अभिप्राय है कि हमारी शक्ति हमारे ही हाथ में है। अब हम बात करते हैं कल्पना के बारे में। कल्पना का अर्थ है कल्प, अर्थात तैयार होने वाली सृष्टि। कल्पना का अर्थ है काल्पनिक सृष्टि पदार्थ। जैसे कि हमने सोचना शुरू कर दिया, मैं निकम्मा हूँ, मैं निकम्मा हूँ, मैं निकम्मा हूँ, ऐसा सोचते रहेंगे तो कोई काम करेंगे तो वो अस, उसमें हम असफल ही होंगे। यहाँ पर हमारा विकल्प सिद्ध हो रहा है। जहाँ पर हार है वहाँ पर विकल्प है और जहाँ पर जीत है वहाँ पर संकल्प है। संकल्प हो तो संकल्प की सिद्धि होगी। सच में हम जो कल्पना करते हैं, जो संकल्प या विकल्प करते हैं, हमें उसी में सिद्धि होती है। संकल्प की प्रचंड शक्ति हो तो संकल्प की सिद्धि होगी ही होगी। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने सच ही कहा है, कल्पना सृजन का आरंभ है। आप अपनी मनचाही चीज़ की कल्पना करते हैं, अपनी कल्पना पर दृढ़ इच्छा शक्ति का प्रयोग करते हैं और अंत में अपनी मनचाही चीज़ का सृजन कर लेते हैं। तो अपनी कल्पना का इस्तेमाल करके अपना मनचाहा संसार बनाइए। धन्यवाद दोस्तों।